नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं ठीक हूं और उम्मीद करता हूं आप सब लोग भी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। साथियों, आज के वीडियो में हम payriya रोग के कारण, लक्षण व इस रोग को ठीक करने के आयुर्वेदिक घरेलू उपायों की चर्चा करने जा रहे हैं। टॉपिक व रोग आम होने के साथ साथ गंभीर भी है। कृपया वीडियो को ध्यान से देखते हुए अंत तक जुड़े रहें। मुंह व दांत शरीर का अहम हिस्सा होते हैं। इनके स्वस्थ हुए बिना बेहतर शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य की कल्पना भी नहीं की जा सकती। साथियों, कई लोग ढंग से ब्रश नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनके मुंह में बैक्टीरिया जमा होने लगते हैं तथा मुंह से बदबू, मसूड़ों से खून व दांत हिलना आदि payriya के मुख्य लक्षण हैं। payriya की वजह से मसूड़ों में सूजन आने लगती है, दांतों में दर्द, दांतों और मसूड़ों से खून आने लगता है। अगर आप भी payriya रोग से ग्रस्त हैं या बताए लक्षण महसूस कर रहे हैं या तरह तरह के उपाय व दवाइयाँ लेकर थक चुके हैं और इस रोग से निजात पाना चाहते हैं, तो मैं हूं आयुर्वेद एवं home remedy expert Dr ss yadav और आज मैं उस आसान असरदार घरेलू नुस्खे के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल कर आप इस payriya की बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं payriya को दूर करने के लिए घरेलू नुस्खे, इसमें प्रयोग की जाने वाली सामग्री, बनाने की विधि व इस्तेमाल करने के तरीके के बारे में। सामग्री में हम यहाँ अमरूद, अनार, तुलसी, पुदीना, नीम के पत्ते लेंगे, नारियल तेल लेंगे व सेंधा नमक लेंगे। नुस्खा तैयार करने की विधि के लिए सबसे पहले आप अमरूद, अनार, तुलसी, पुदीना, नीम के पत्ते 20-20 ग्राम की मात्रा में लेकर साफ पानी में धो लें। उसके बाद में इन्हें धूप में अच्छी तरह से सुखाकर ग्राइंडर में महीन पाउडर बना लें। इस टूथ पाउडर का इस्तेमाल रोज़ाना सुबह या रात को सोने से पहले एक चम्मच की मात्रा में लेकर उसमें दो से चार बूंद नारियल तेल व चुटकी भर सेंधा नमक अच्छे से मिलाकर दांतों व मसूड़ों पर मंजन करें। आप देखेंगे पहली बार से ही आपके दांतों में आराम मिलना शुरू हो जाएगा और कुछ दिन लगातार इस मंजन का प्रयोग करने से payriya रोग का नामो निशान सदा के लिए मिट जाएगा। उम्मीद करता हूं आप इस जानकारी का फ़ायदा उठाने के साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी या कोई डाउट होने पर कमेंट करें। ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट देखने के लिए व मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल पुश करें व ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के किसी दूसरे वीडियो कंटेंट के साथ। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।